Hello everyone, welcome to tasty foodie. चलिए आज हम बनाते हैं बिहारी स्टाइल में आलू भुजिया और दाल भात। सबसे पहले हम अरहर की दाल बना लेते हैं। इसके लिए हमने एक कप दाल ली है। दाल को तीन बार धो लेंगे। दाल को तीन बार धो लिया है, इसे कुकर में डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें तीन कप पानी डाल देंगे। हमने एक कप दाल ली थी तो तीन कप पानी डाल देंगे। हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच घी डाल देंगे, मिला देंगे। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे गैस पर रख देंगे। तीन सीटी आने पर गैस बंद कर देंगे। भात बनाने के लिए हमने एक कटोरी चावल लिए हैं, इसे भी दो बार धो लेंगे। चावल को भी दो बार धो लिया है, इसे कुकर में डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें दो कटोरी पानी डाल देंगे। एक कटोरी चावल लिए थे तो दो कटोरी पानी डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। इसे भी गैस पर रख देंगे। एक सीटी आने पर गैस बंद कर देंगे। जब तक दाल चावल पक रहे हैं तब तक हम आलू भुजिया के लिए आलू काट लेते हैं। दो आलू को छीलकर धो लिया था, इसे पतला काट लेंगे लंबाई में। आलू को भी काट लिया है। अब हम आलू को पानी में डाल देंगे धोने के लिए। आलू को छन्नी में निकाल देंगे जिससे आलू का सारा पानी निकल जाए। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें जीरे डाल देंगे, लाल मिर्च, आलू डाल देंगे। हाई फ्लेम पर आलूओं को एक मिनट के लिए चला लेना है जिससे आलू क्रिस्पी बने। फ्रेंड्स, यदि हमारी रेसिपी पसंद आती है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। एक मिनट तक हमने हाई फ्लेम पर आलू को चला लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। हल्दी, लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, सभी को मिला देंगे। दो तीन मिनट तक हम इसी तरह चलाते रहेंगे।
आलू भुजिया भी बनके तैयार है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। कट करके भी बताते हैं, आलू भी अच्छे से पक गए हैं। यहाँ चावल का भी ढक्कन खोल लेते हैं, चावल भी पक गए हैं, दाल भी पक गई है। अब देख सकते हैं कितनी अच्छी दाल पक गई है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे लाल मिर्च, धनिया, मिला देंगे। एक चम्मच घी डाला है तड़का लगाने के लिए। अब हम इसमें जीरे डाल देंगे, लाल मिर्च, दो पिंच हींग और इसे दाल में डाल देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, हरा धनिया डाल देंगे, मिला देंगे। अब थाली सर्व कर लेते हैं। चावल, दाल, आलू भुजिया, प्याज की स्लाइस, लाल मिर्च का अचार। बिहारी स्टाइल आलू भुजिया दाल भात बनके तैयार है। रेसिपी पसंद आती है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। एक चम्मच घी हम दाल में ऊपर से डाल देंगे।